हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 10th का इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आपके आने वाले एग्जाम, जो आप लोगों को 14 तारीख को एग्जाम होने वाला है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। तो यहाँ से काफ़ी सवाल आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिलेगा, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। देखिए अब आप लोग को बता दें कि आपको करना क्या होगा। देखिए यहाँ पर जो है एक क्वेश्चन हमने लिया है और उसका हिंदी ट्रांसलेट कर दिया है। अगर आपको ये वाला पीडीएफ चाहिए होगा, ठीक है, अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे ये वाला पीडीएफ चाहिए, इस पीडीएफ से जो है मैं प्रैक्टिस करूँगा, तो ये पीडीएफ लेने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस एक काम करना है। अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हो तो उसको तो मिल ही गया होगा, क्योंकि उन्होंने व्हाट्सअप ग्रुप को भी ज्वाइन करके रखा है। और जो मेरे सब्सक्राइबर है, ठीक है, जिन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन किया उनको ये काम नहीं करना है। लेकिन जो न्यू स्टूडेंट है अगर वो ये वाला पीडीएफ लेना चाहते हैं तो उनको क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके स्क्रीनशॉट लेकर के मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा दिए गए नंबर पे, आपको हम ये वाला पीडीएफ प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या है हमारा पहला सवाल। सबसे पहले सवाल में आपसे कहा जा रहा है कि who is the author of the story footprint without feet, ठीक है। आपके पास देखिए ऑप्शंस है, चार ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पर, चार ऑप्शंस यहाँ पे हिंदी में, चार ऑप्शंस यहाँ इंग्लिश में है। हमने यहाँ पे हिंदी भी कर दिया कि फुटप्रिंट विदाउट फुट कहानी का लेखक कौन है, ठीक है। तो देखिए H.G. Wells हो गया, जेम्स हैरियट हो गया, ठीक है, जॉन कीट्स हो गया, W Butler हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो, तो इसका जो राइट आंसर है ना वो है आपका ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, ठीक है, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, H.G. Wells हो जाएगा, ये इसका राइट आंसर है, ध्यान में रखिएगा। चलिए चलते हैं हम अपने अगले सवाल पे। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 2 को ध्यान से देखिएगा। कह रहा है कि who were the boys following, ठीक है, लड़के किसका पीछा कर रहे थे। आपके पास देखिए यहाँ पे ऑप्शंस है, ठीक है। फिर उसी प्रकार से हमने ऑप्शंस यहाँ पे लगवा दिया है, आपका इंग्लिश में भी है, आपका हिंदी में भी है। ए साइंटिस्ट एक वैज्ञानिक, ए डॉग एक कुत्ता। कल लाइव के क्लास में मैं थोड़ा सा माइंडली डिस्टर्ब था, इसलिए आप लोगों को अच्छा से नहीं पढ़ा पा रहा था, लेकिन अब आपके लिए जो है अच्छे से मैंने वीडियो बना दिया है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा एंड शेयर भी कीजिएगा सभी को, ठीक है, क्योंकि आप लोगों के लिए देखिए इतनी मेहनत से पीडीएफ तैयार किया हूँ तो लाइक तो बनता है ना, ज़्यादा नहीं, मैं यहाँ के बस 200 लाइक का आपका टारगेट रखा हूँ, इसको आप लोग सब लोग पूरा कर दीजिएगा। और हाँ, मैं वादा करता हूँ कि सबको ये वाला पीडीएफ मैं दे दूँगा, ठीक है। तो पीडीएफ लेने के लिए आप, मैंने बता दिया जो मेरे सब्सक्राइबर है उसको तो पीडीएफ मिल ही जाएगा, लेकिन जो सब्सक्राइबर नहीं है तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके आप लोग शेयर कर दीजिएगा एंड मुझे स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, हम पीडीएफ दे देंगे आप लोग। इसका आंसर हम आपको बता देते हैं। इसका जो आंसर होगा, लड़के किसका पीछा कर रहे थे, तो राइट आंसर है इसका साइंटिस्ट का, वैज्ञानिक का, ए साइंटिस्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 3 पे। Giffin's body become as transparent as, Giffin का शरीर पारदर्शी के रूप में बन गया था किसके जैसा, कांच, ice, air, none of these, कांच के जैसा, हवा और बर्फ़ के जैसा, या फिर आप हवा लिख सकते हैं, हवा यहाँ पर नहीं होना चाहिए, सिर्फ बर्फ़ होना चाहिए, आइस मतलब बर्फ़ होता है, हवा हो गया, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होता है बिल्कुल ग्लास की तरह उसका ट्रांसपेरेंट हो गया था, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 4 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे कहा जा रहा है कि what suggest that he was homeless wanderer, है ना। क्या है इसका हिंदी हो जाएगा, क्या सुझाव देता है कि वो बेघर भटकने वाला था, ठीक है। क्या यानी क्या नहीं होना चाहिए, व्हाट किसने होगा, ठीक है। तो हो जाएगा यहाँ पर कोई no clothes, no money, invisible, all of these, ठीक है। तो राइट आंसर है इसमें भटकने वाला, सुझाव देता है कि वो बेघर भटकने वाला है, कोई कपड़ा नहीं है, कोई पैसा नहीं है, अदृश्य है, ये सभी हो जाएगा, ठीक है, इनविजिबल है। यानी कि इसमें आपका इससे ये समझो कि ये सब नहीं होने पर क्या होता है, व्यक्ति क्या होता है, भटकता है ना। तो इसी से आप ऑप्शन से आप क्वेश्चन को रिलेट कर लो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में कहा गया है कि where did he find comfort in London, London में उन्हें कहाँ आराम मिला था, सराय में, एक बड़ी दुकान में, रंगमंच की दुकान में, या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। एट the इन, ठीक है, a big store, theatre store, none of these. Right answer बताइए इसका क्या होगा, तो राइट आंसर हो जाएगा option number 2, a big store में, ठीक है, एक बड़ी दुकान में। क्वेश्चन नंबर 6 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 6 में कह रहा है कि what do you mean by the word eccentric, सनकी शब्द से आपका क्या मतलब है, ठीक है। Uncommon, extra, catchy, none of these, यानी कि असामान्य। अनकॉमन का मतलब क्या होता है, असामान्य हो जाता है ना, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 7 में आपसे कह रहा है कि who called the incident an extraordinary affair, जिसने घटना को एक असाधारण संबंध कहा, किसने कहा था, आपको ये बताना है। ऑप्शंस भी आपके पास है, सभी ऑप्शन आप देख पा रहे हो, ठीक है, देख लीजिए सभी ऑप्शन आपके पास है। इसका हिंदी भी हमने यहाँ पे कर दिया है, पादरी हो जाएगा, पादरी की पत्नी हो जाएगा, श्रीमती मिसेस हॉल हो जाएगा, ठीक है, ये ट्रांसलेट है, और ये सभी हो जाएगा। तो राइट आंसर इसका पादरी, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 8 में आपसे कह रहा है कि the scientist was always dash now he become furious, वैज्ञानिक हमेशा डैश, अब वह क्रोधित हो गया, ठीक है, ठीक है, वैज्ञानिक हमेशा डैश है, अब वह क्रोधित हो गया। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे हम क्या सूटेबल, यहाँ से कौन सा वर्ड यहाँ पे सूट करता है आपको देखना होगा। राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। वैज्ञानिक हमेशा पेशेंट रहता है, ऐसा कोई बात नहीं है। वैज्ञानिक तत्वरी स्वभाव को होता है, ये भी नहीं। वैज्ञानिक हमेशा शांत रहेगा, ये भी नहीं हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मुझे लगता है कि ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, ठीक है, नन ऑफ these होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 9 पे। क्वेश्चन नंबर 9 है हमारा, dash was a brilliant scientist, dash एक शानदार वैज्ञानिक था, कौन था आपको बताना है। Horace Toynbee, Ausable, Giffrin, none of these. तो कौन था भाई यहाँ पर, तो ये था गिफ्रिन। कौन था, गिफ्रिन, ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 में कह रहा है कि Though Griffin was a brilliant scientist he was a dash person. हालांकि गिफ्रिन एक शानदार वैज्ञानिक था, वह एक क्या था? लेकिन उसके अलावा आपको बताना है कि वह एक क्या था। लॉफुल था, वैध था, लोयल था, वफादार था, लॉलेस था, कानूनहीन था, या फिर आप बता सकते हो नन ऑफ these इनमें से। तो राइट आंसर है कानूनहीन, यानी कि कानून को नहीं मानने वाला, यानी कि उल्लंघन करने वाला। ठीक है, ये हो गया ऑप्शन नंबर 3। तो आज के इस वीडियो में हमने 10 ही सवाल रखा है। अगर आप लोग वीडियो को लाइक करोगे, सब्सक्राइब करोगे चैनल को, कमेंट करोगे तो हम इसका दूसरा पार्ट भी इस तरह से लेकर आएंगे। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। 200 लाइक का टारगेट रखे हैं, इसको आप लोग पूरा कीजिए। याद रखिएगा, अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, अगर आपने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन किया है तो आपको ये PDF आराम से मिल जाएगा। ठीक है, लेकिन जो लोग अभी नए आए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, हम आपको ये PDF उपलब्ध करवा देंगे। ठीक है, और पहले आप ज्वाइन कर लो। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.